चलिए स्टूडेंट, हम लोग Question नंबर दो को सॉल्व करते हैं। देखिए Question नंबर दो में क्या कहा जा रहा है, आकृति 6.35 में त्रिभुज ओ डी सी समरूप है त्रिभुज ओ बी ए के। यहाँ पर देखिए ये जो त्रिभुज ओ डी सी है ये समरूप है किसके, ओ बी ए के, यानी कि ए वाला जो त्रिभुज आप देख रहे हो ये समरूप है किसके, इसके। आगे देखिए आगे क्या दिया गया है, angle B O C is equal to 125 degree. यहां पर देखिए बी ओ सी यानी कि इसी वाले एंगल की बात कर रहा है, और ए हमें कितना दिया गया है 125 डिग्री। आगे angle C D O is equal to 70 degree, C D O यानी कि इस एंगल की बात हो रही है, और ए हमें कितना दिया गया 70 डिग्री। आगे देखिए angle D O C, angle D C O और एंगल ओ ए बी ज्ञात कीजिए। तो चलिए हमें जो जो ज्ञात करना है हम लोग उसको ज्ञात कर लेते हैं। तो लिखिए सॉल्यूशन, हमें जो जो दिया गया है सबसे पहले स्टूडेंट आप लोग उसको राइट कर लीजिए। लिखिए दिया है, क्या क्या दिया है, त्रिभुज O D C, O D C समरूप है किसके, त्रिभुज ओ बी ए के। और आगे देखिए क्या दिया गया है, angle B O C is equal to 125 degree. आगे angle C D O is equal to 70 degree दिया गया है। हमें ज्ञात क्या करना है, लिखिए ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, angle D O C, angle D O C हमें बताना है, एंगल डी सी ओ हमें बताना है, और एंगल ओ ए बी क्या होगा इसका भी मान हमें बताना है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं। अब आप लोग सबसे पहले चित्र को ध्यान से देखिए। जब आप चित्र को ध्यान से देखेंगे तो क्या पाएंगे, देखिए यहां पर देखिए एक कितना दिया गया, 125 डिग्री दिया गया है, तो इसके माध्यम से हम लोग इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, अब आप कहोगे कैसे, तो हम कहेंगे आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए, जैसे अगर हमारे पास कोई भी रेखा इस तरीके से है और कोई दूसरी रेखा इस तरीके से, ठीक है, रैखिक युग्म बन रहा है। अगर हमें ए वाला कोण दिया गया, यहाँ पर आप लोग कुछ इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। देखिए ए हमें 125 दिया गया है, समझ लीजिए यहाँ से आप लोग, तो हम लोग इसको निकाल सकते हैं। इसको हमने मान लिया कितना है हमारा एक्स डिग्री है, और हम जानते हैं जो रैखिक युग्म होता है, यहाँ पर क्या बन रहा है, एक रैखिक युग्म बन रहा है, ऐसे देखिए यहाँ पर देखिए इसका और इसका जो योग होगा वो 180 के बराबर होता है, यानी कि अगर हम लोग x degree प्लस 125 डिग्री करें तो हमारा 180 डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि जो रैखिक युग्म होता है उस पर बनने वाले कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यहाँ से x का मान निकाल सकते हैं। देखिए क्या हो जाएगा, 180 डिग्री 125 को आप यहाँ पर लेकर के आइए, घटा दीजिए, 10 में से हमने 5 घटाया 5 हो गया, यहाँ पर बचा है 7, 7 में से हमने 2 घटाया 5 आ गया, और x का मान कितना आ गया 55 डिग्री। अब इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर देखिए ये 125 है तो इसका मान कितना हो जाएगा 55 डिग्री। लिख दीजिए, लिखिए angle D O C is equal to किसके, एंगल डी ओ सी किसके बराबर हो जाएगा, देखिए 180 डिग्री माइनस 125 डिग्री, रैखिक युग्म, ठीक है, रैखिक युग्म पर बनने वाले जो कोण होते हैं इनका मान कितना होता है 180 डिग्री के बराबर होता है। तो इसको हमने कुछ इस तरीके से लिखा, देखिए angle D O C plus 125 degree बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा 180 डिग्री का, और यहाँ से ये जो हमारा एंगल डी ओ सी है इसको हमने निकाल लिया है, हमारे पास आ गया 55 डिग्री एंगल डी ओ सी, या फिर हमने इसको एक्स मान लिया, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया एंगल डी ओ सी 55 डिग्री। चलिए आगे देखिए आप लोग ध्यान से। अब देखिए हमें ए तो मिल गया, अब अगर हमें ए वाला निकालना, ए, ए एंगल प्राप्त, प्राप्त करना हो, एंगल इसको निकालना हो तो इसको हम कैसे निकालेंगे आप लोग ध्यान से देखिए। तो ए 55 है तो ए भी 55 डिग्री हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि शीर्षाभिमुख कोण है और शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। अब स्टूडेंट देखिए मैं निकालना क्या है, एंगल डी सी ओ। चलिए दिखा निकालते हैं। देखिए एंगल डी सी ओ हमारा किसके बराबर होता है, डी सी ओ है कहाँ, पहले इसको देखिए डी सी ओ, यानी कि हमें इसकी बात करनी है। ए कितना हो जाएगा आपको पता है, एंगल डी सी ओ या फिर ओ डी सी कुछ भी कहिए। ये हमारा क्या बन रहा है, एक त्रिभुज बन रहा है, और हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना डिग्री होता है, 180 डिग्री। लिखिए अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो अगर हम लोग इसको इसको जोड़ दें और 180 में से घटा दें, देखिए कुछ इस तरीके से करेंगे। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना डिग्री होता है, 180 डिग्री हम जानते हैं। लिखिए, लिखिए त्रिभुज ओ डी सी में, यहां पर आप समझने के लिए लिख लीजिए, त्रिभुज ओ डी सी में क्या हो जाएगा, angle O plus angle D plus angle C का मान किसके बराबर हो जाएगा, 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग लिख लीजिए, त्रिभुज के, या फिर लिख दीजिए त्रिभुज के अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है, ये बात आपको पता है। अगर कोई दो कोण पता है तीसरा आप निकाल सकते हैं। अब देखिए एंगल ओ का मान कितना है, 55 डिग्री प्लस एंगल डी का मान रख दीजिए कितना है, 70 डिग्री। क्या एंगल सी का मान आपको पता है? नहीं पता है, तो आप इसको ऐसे ही रख दीजिए, लिख दीजिए 180 डिग्री। 70 में 50 जोड़ेंगे तो 125 हो जाएगा और 180 माइनस 125 कर देंगे तो आपको मिल जाएगा 55 डिग्री। तो जो हमारा एंगल सी है यानी कि ए वाला एंगल कितना आ गया, 55 डिग्री। एंगल डी सी ओ का मान कितना आ गया, 55 डिग्री, लिख दीजिए। और कैसे हमने निकाला है यहां से आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने एंगल डी सी ओ का मान भी निकाल लिया है। अब स्टूडेंट हमें क्या निकालना है, एंगल ओ ए बी निकालना है। चलिए हम लोग एंगल ओ ए बी की भी बात कर लेते हैं। ओ ए बी किसके बराबर हो जाएगा? अब आप लोग देखिए मैं कुछ दिया गया था, क्या दिया गया था, जो हमारा ओ डी सी है वो समरूप है ओ बी ए के। O D C, O D C समरूप है ओ बी ए के, यानी कि ए 70 डिग्री है तो ए भी 70 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि समरूप है। देखिए समरूप त्रिभुजों के जो संगत कोण होते हैं बराबर होते हैं, तो O D C O B A यानी कि एंगल डी के संगत कोण क्या है, एंगल बी है। एंगल सी के संगत कोण क्या है, एंगल ए है, ए 55 हो जाएगा। तो यहां से आपको मिल गया एंगल ओ ए बी, तो एंगल ओ ए बी का मान कितना हो गया, 55 डिग्री। लिख दीजिए चूंकि समरूप त्रिभुजों के समरूप त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं। और इस तरीके से स्टूडेंट्स आप लोगों ने देखा, हमें जो जो निकालना था हमने उसको निकाल लिया है। हमें एंगल डी ओ सी का मान बताना था, एंगल डी सी ओ का मान बताना था और एंगल ओ ए बी का मान बताना था, तो हमने इसको निकाल लिया है। तो इस तरीके से जो हमारा Question no. 2 था हमने इसको हल किया। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.